दोस्तों अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूटुब चैनल प्ले एडिट शेलूशन में इस चैनल पर मिलता है आपको शेलूशन के साथ साथ विश्वास भी तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ दोस्तों आपको वीडियो मिक्सिंग से संबन्दित कोई भी प्रब्लम हो वो प्रब्लम हाडवेर से संबन्दित हो या फिर सॉफ्टर से संबन्दित आप मुझे वाट्सप या कॉल करिए और स्वागत है आप सभी लोग का एक बड़ फिर हमारे यूटूब चैनल प्ले एडिट सॉलूशन में और आज हमारे स्टूडियो पे एक भोले के भगत आये हैं शिव कुमार जी सबसे पहले हम इनका स्वागत करना चाहेंगे अपने यूटूब चैनल पे और ये भाई साब वीडियो एडिटिंग का काम स्टार्ट करना चाहते हैं यूटूब पे मेरी एक छोटा सा परिशेत हैं कि आपका शुब नाम क्या है ये आप बतावें और आप कहां से चलकर क्या हैं जिए ज्यादा हम समय नहीं लेंगे क्योंकि समय सबकी कीमती है और हमारे पास आज पार्सल निकालने के लिए कई सारे पार्सल यहां पर पड़े हुए हैं तो हम ज् इन्होंने वीडियो देखे यूटूब पे तमाम से लोगों के देखे होंगे उसमें मेरा भी वीडियो देखा और सारे वीडियो देखने के बाद इन्होंने यह निचोड निकाल पाया कि सर्जी के काम लगबग सबसे बहतर है यह उमीद लेकर के मेरे पास आये हैं कि एक पीसी बना करके मुझे देंगे प्लस पूरी तरके से ट्रेनिंग देंगे और गाइड करेंगे चलिए पीसी बनने वाली है कोर आइफाइब में 12 जनरेशन 16 जीवी रहम के साथ जो कि आप देखते हैं 60,000 रुपे की पीसी हाई स्पीड वाली वही पीसी हम बना करके अपने करेंगे यह जानकारी लेने के लिए कि पीसी की बिल्ड क्वालीटी कैसी है फिसी की परफॉर्मेस कैसी है पीसी की सुमदरता कैसी है PC की बफरिंग कैसी है, रेंडर की टाइमी ये घंटे का निकल करके क्या आ रहा है, जिसको सुनकर के आप ये तैय कर पाएंगे कि आपको मेरे पास PC बनवाना चाहिए या फिर नहीं, तो फिलाल बढ़ते हैं आगे, complete PC बिल्ड करते हैं और बाकी की जानकारी आपको उपलब् दोस्तों, शिव कुमार जी के लिए ये मदरबोर्ड हमने सेलेक्ट किया है, मदरबोर्ड काफी जबरदस्त है और इस मदरबोर्ड की बहुत साई खूबिया है, जो कि मैं आप लोगों को थोड़ा सा बताना चाहूंगा, 4 RAM आप इसमें लगा सकते हैं, 4 RAM की यहां पर जग इसमें अपडेट देखने को मिल जाएगा, वाइफाई के लिए इसमें अलग से कार्ड लगा हुआ है, यानि के अलग से आपको वाइफाई चलाने के लिए डोंगर लगाने की जरूरत नहीं है, तीन डिस्पले आप एक साथ चला सकते हैं इसमें, जिसमें कि आप देख प बार होंगे, बारह 400 नंबर है इस प्रोसेसर का, शत्रसो सॉकेट पे बना हुआ ये प्रोसेसर है, और ये प्रोसेसर वीडियो एडिटिंग के लिए बहुत ही जबरदस्त प्रोसेसर है, खास करके रेंडरिंग को लेकर के, और बॉफरिंग बिल्कुल नहीं आती, ये संभ लिखते हैं कि ग्राफिक काड की जौरोत नहीं है क्यूंकि मेरे बनाई हुए कुछ ऐसे पेरामिटर हैं बायोस के अंदर जो कि हम ग्राफिक काड का पैसा बचा करके उस मसीन से ग्राफिक काड के एक नंबर हम परफॉर्मेस बाहर निकाल लेते हैं यहां पर आप सिल देख को बाढ़ होंगे complete seal pack माल है तो हम इसे आपके सामने यहां पर ब्रेक करेंगे प्रोसेसर को बाहर निकाल लेंगे दोस्तों रैम निकाल चुके हैं बाहर और यह रैम है टोटल सोल जीवी आठट जीवी की दो स्टिक और यह बहुत हाई परफॉर्मेंस वाली रैम है खास करके वीडिया एडिटिंग के लिए तो एक एक करके हम यहां पर मदर बोर्ड में अपने फिट कर लेंगे फिट करने क हाई स्पीड एससडी वह भी विंडोस के लिए ताकि बहतर परफॉर्मेंस हम इस पीसी में ले सकें दोस्तों प्रोसेसर रैम और एससडी हम यहां पर लगा चुके हैं और अब हम लगाएंगे यहां पर एक बहतरीन सीप्यू कूलर जिससे कि हमारा मशीन का जो परफॉर्म गर्मी हो जाडा हो बरसात हो तो सीप्यू कूलर हम बहुत ही जबर्दस लगाने वाले ओर वह हेें 120 एम्मका एक बहळतर एक शांदर सीप्यू कूलर और वह भी टर्बो मोटर के साहथ आने वाला फिलाल Tip कूलर निकालते हें दोस्तों यह हैं वह हमारा सीप्यूक्य जो कि लगी है टर्बो टेकनोलोजी और यह फुल आरजीबी यानि कि बहुत ही सुन्दर काफी खुबसूरत लुकाईगी पीसी में और यहां पर एक पैकेट इसके साथ मिलता है जो कि कंपनीय में बेजती है जो कंपनी को इसे बनाती है तो इसमें यह मटेरियल इसको मांट करने के बाद आपको दिखाते क्योंकि मांट करता हुआ अगर मैं वीडियो बनाऊगा तो काफी लंबा यह वीडियो हो जाएगा तो इससे इस्टॉल कर लेते हैं मांट कर लेते हैं और फाइनल मदरबोड हम आपको दिखाते हैं दोस्तों मदरबोड कंप्लीट करके हम वापस कैम वाकई में जो बताया जा रहा है वो सही है या नहीं और इसके साथ जो आज हम कैबिनेट लगाने वाले हैं यह कैबिनेट आप यहाँ पर देख पा रहूंगे यह कैबिनेट है यहाँ पर बहुत इगजब की सामने से गलास लगा हुआ और क्यूंकि भिया जी को कूर आई 7 लेट लेकिन मुझे यह कैबिने के लिए लगा करके दिजिए तो क्यूंकि मैं बैठाए उनके सेवा के लिए मैंने मना नहीं किया भाजिसाब को यह कैबिनेट दे रहा हूं और यह काफी खुवसतुरत है फ्रेंट में तीन फैन 120 mm का बड़ा वाला टर्बो मोला साइड मे उपर के साइड में डस्ट फिल्टर यहां पे हम दो फैंड लगाएंगे बहुत सुन्दर पीसी को बनाएंगे RGB लुक देने के साथ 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 स्पीड भी काफी बेहतर मिलेगी और पीछे भी एक फैंड इसमें लगा हुआ है quality में कहीं से कोई समझाथा आमारे या नहीं किया जाता जितने भी लोग मेरे वीडियो को देखते हैं वो सभी लोग जानते हैं कि play-date solution पे जितने भी PC बनाय जाते हैं हमेसा quality और speed को ध्यान में रख करके चलिए बढ़ते आगे और जितने भी material इंस्टॉल करते हैं और एक यहाँ पर जानकरी और देना चाहेंगे कि storage के लिए हम 2TB की hard drive लगा रहे हैं तो यह सारा fit कर लेते हैं fit करने के बाद सारी wiring कर लेते हैं wiring की tie कर लेते हैं complete wiring कर दी है glass भी हमने लगा दिया हुआ है और आप देख वारे हैं कि बिल्कुल चमाचा में PC साप सूतरा है और RGB के लिए मैंने जितने भी फैन लगा हैं सारे RGB ही लगा हैं RGB के लिए बड़ावाला CPU कुलर जो कि हमने आपके सामने लगा था PC काफी जबरतस्त है उपर भी फैन लगा दिया हुआ है और पीछे की साइड के हम बात करें तो फैनल वाइरिंग करने के बाद हमने टाई कर दिया है अभी कुछ वाइरिंग यहां पर टाई करना बाकी है अभी इसमें करना ये है कि इसे हम लेकर के चलेंगे अपने मेन काउंटर पे कमप्लीट इसकी मैनुवल बायो सेटिंग करेंगे और सारा जो भी इनका काम है वो साफ्टर इस्टॉल करेंगे बिंडोज डालेंगे इसके बाद इस मशीन की परफार्वर्मेंस चेक करेंगे कि मशीन की स्पीड क्या है परफार्मेंस क्या है रेंडर की टाइमिंग क्या है और बफरिंग कितनी है हर तरीके से संतुष्ट होने के बाद वापस हम फिर कैमरे पे आएंगे जिनका PC उनको भी लेंगे इस मशीन की RGB के साथ मशीन की पूरी जानकारी देते हुए जिनका PC वो मेरे काम से कितना संतुष्ट है उनसे बात करेंगा और वो जानकारी हम आपको उपलब दिखर आएंगे तो सबसे पहले करना है मैनुल बायो सेटिंग फिर आना है कैमरे पे दोस्तों फाइनल PC बिल्ड करने के बाद वापस हम कैमरे पे आ गए है भाई साथ को ले करके और PC की बिल्ड क्वालिटी एक बार हम आपको फिर दिखा दें काफी सुन्दर है मशीन और उपर RGB फैन लगा हुआ है अंदर बिल्कुल साफ सुत्रा एक भी इसमें एक्स्ट्रा वायर आपको लटकता है जूलता हुआ नहीं दिखाई देगा बाद बाकि PC की जो बिल्ड क्वालिटी वो काफी सुन्दर है काफी साफ सुत्रा मशीन है फ्रेंट में भी फैन लगा हुआ है और कैबनेट आई 7 वाली यहां पर लगी है एंटीना मैंने लगा दिया है और उपर डस्ट्र लगा हुआ है अर्जीब की लुक उपर से भी दिखाई दे रही है मशीन काफी सुन्दर है एक बार भाई साब सभी जानने की कोशिश करेंगे सबसे पहले तो यह थोड़ा मतब थोड़ा सरमीले हैं बहुत जाद यह बोलना नहीं चाहते है थोड़ा इनको कैमेरा देखर के घवडाट होती है लेकिन फिर भी हा या ना में हम इसे जवाब ल आपको काम करने में कोई भी प्राब्लम हो तो मेरा नंबर आपके पास हाई है आप फोन करके पूरी जानकारी ले सकते हैं जो नहीं समझ में आएगा बाकी ट्रेनिंग की वीडियो हमने पूरी दे रखी है और संडे को यानि की रवीवार को हमारा ओफिस बंद रहता है वीडियो एडिटिंग का PCM बना करके देते हैं उसमें software यानि की जो वीडियो एडिटिंग का डाटा है उसका प्राइज अलग है मसीन की प्राइज साथ हजार रुपए है जिसके की साथ एंटी नव अगर आता है फैन जो लोग लगवाते हैं उपर उसका प्राइज अलग कोई confusion हो कोई जानना होता आप मुझे WhatsApp या call कर लिजेगा इस screen पर आपको मेरा नंबर दिखाई दे रहा होगा उमिद करता हूं दोस्तों कि इस वीडियो में दी गई जानकारी से अब संतुस्ट हो चुके होंगे इसके बाद भी अगर कुछ जानना या पूछना है तो आप आप मुझे WhatsApp या call कर लिजेगा मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ या फिर किसी नए PC वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी लोग को प्यारवाने नमस्कार जैन दोस्तों